अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक होंगे। Ten best job in Canada without a skill, no need experience. आज आपके साथ मैं टेन बेस्ट जॉब जो है canada में वो आपके साथ मैं शेयर करूंगा। चाहे आप न्यूज़ कमर हैं या आप canada में ऑलरेडी रह रहे हैं, तो ये जॉब आप सर्च करें और इनके ऊपर अप्लाई करें। इनकी डिमांड भी बहुत ज़्यादा है और आपको पे भी अच्छी खासी मिलेगी। इनकी डिटेल मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। जो नंबर टेन पे है वो है डिश वॉशर की जॉब। डिश वॉशर की जॉब आपको रेस्टोरेंट में भी मिल सकती है, आपको एयरपोर्ट पे भी मिल सकती है। उस लिए कोई भी आपको एक्सपीरियंस नहीं चाहिए होता है। इसकी मिनिमम पे होती है एटीन डॉलर तो लेके ट्वेंटी डॉलर पर आवर आपको वेज मिलती है। डिपेंड ऑन प्रोविंस, इससे ज़्यादा मिल सकती है, इससे कम इतनी नहीं हो सकती है। जैसे मैंने आपको बताया कि डिपेंड ऑन प्रोविंस के ऊपर डिपेंड करता है, कहीं पे ज़्यादा भी होती है, कम भी होती है। इसके लिए आपको कोई भी एक्सपीरियंस नहीं चाहिए होता है। अब आप इसको चलो ट्वेंटी डॉलर आप लगा रहे हैं पर आवर, तो अब आप इसका हिसाब लगाएं कि आपको एक दिन में टू हंड्रेड हो गया और ईयरली हिसाब लगाएं कि आपके कितने पैसे बन जाएंगे। इसमें आपको ओवर टाइम भी साथ साथ मिलता रहता है और जो बेनिफिट्स होते हैं वो भी आपको साथ मिलते हैं। नंबर नाइन पे है एग्रीकल्चर लैंड की। एग्रीकल्चर वो होते हैं जो हेल्प वगैरह करते हैं, जैसे हमारे पाकिस्तान में नर्सरीज होती हैं, वहाँ पे पौधे वगैरह पड़े होते हैं, वहाँ पे आपने हेल्प करनी होती है। लोग आते हैं, उनके आपने उठा के गाड़ीज में रखने होते हैं या आपने उनको बताना होता है कि ये ये फ्लावर है, ये है। तो ये इसके लिए भी आपको कोई एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, कोई इसका कोई भी स्किल आपको नहीं चाहिए होता है। और उनके गार्डन वगैरह की कटिंग करनी होती है तो वो आपने जाके करनी है, तो उसके भी आपको और ज़्यादा पैसे मिलते हैं, टिप वगैरह भी साथ मिल जाती है। इसकी आपको मिलती है twenty to twenty two dollar per hour आपको इसकी वेज मिलती है। इसका भी डिपेंड ऑन प्रोविंस, लेकिन ये पूरे canada में ऑलमोस्ट आपको इसकी आसानी से जॉब मिल जाती है। ये सीजनल इसकी बहुत ज़्यादा डिमांड होती है और जब विंटर आता है तो तब इसकी थोड़ी बहुत डिमांड होती है। विंटर का भी मैं आपको इसका एक अल्टरनेट बता दूंगा कि आपको क्या करना चाहिए, तो आपको ये जॉब आप कंटिन्यू भी कर सकते हैं। और इसका एक बेस्ट ये है कि आप अपना विजिटिंग कार्ड भी बना के लोगों को देते रहें और आप जब आपकी जॉब वो साथ साथ चलती रहे और आप इसको पार्ट टाइम आप लोगों का जॉब पे काम भी कर सकते हैं। सीजनल की बात कर रहा हूँ, जब क्योंकि यहाँ पे जब समर होता है तो उस टाइम इसका बहुत ज़्यादा काम होता है, तो आपने लोगों के में अपने विजिटिंग कार्ड दिए होंगे, वो आपको कॉल करेंगे और आपने घर पे जाके उनके काम वगैरह कर देने हैं। नंबर एट पे आती है वो है फूड पिकिंग की जॉब। उसकी आपको भी मिल जाती है ट्वेंटी से लेके ट्वेंटी थ्री डॉलर तक पर आवर वेज आपको मिलती है। फूड पिकिंग में हो गया, चेरीज हो गई, स्ट्रॉबेरी हो गई, एप्पल हो गई और भी बहुत सारा फूड होता है, वो आपने पिक करना है और रखते जाना है, पिक करना है और रखते जाना है। इसमें बनाना हो गया है, काफ़ी सारे फूड्स हैं, उनकी भी जॉब आपको आसानी से मिल जाती है।
थोड़ी बहुत साथ साथ स्ट्रगल भी करनी पड़ती है। अब आप कहीं फार्म हाउस में जाएंगे, वहाँ पे अपनी सीवी वगैरह देंगे, इसके लिए आपका कोई एक्सपीरियंस भी नहीं चाहिए। किसी के आपका कोई एक्सपीरियंस नहीं चाहिए कि आपका बैक होम में ये एक्सपीरियंस है और ये जॉब आप ढूंढें, इसके लिए आपको एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, आपको ये जॉब यहाँ पे डायरेक्ट भी मिल जाएगी। जी नंबर सेवन पे आ जाती है सिक्योरिटी गार्ड की। उसकी जॉब आप canada में कर सकते हैं, लेकिन विदाउट लाइसेंस आप जॉब नहीं कर सकते हैं। उसके लिए आपका पास लाइसेंस होना बहुत ही ज़रूरी है, अदरवाइज़ वो आपको जॉब नहीं मिलेगी। अगर आप सिक्योरिटी की जॉब एयरपोर्ट पे करते हैं तो आपको 22 से लेके 25 डॉलर तक आपको पर आवर वेज मिलती है। बाकी ये हो गया बिल्डिंग वगैरह हो गई, जैसे आप मेरी बैक साइड पे देख रहे हैं हमारी ये बिल्डिंग्स हैं, अपार्टमेंट वगैरह हो गई। जो यहाँ पे सिक्योरिटी गार्ड होते हैं इनको जो है ना 16 से लेके 18 डॉलर भी मिलती है, 20 डॉलर भी पर आवर मिलती रहती है। सिक्योरिटी गेट के ऊपर जो खड़े होते हैं, हॉस्पिटल में भी होते हैं, वेयर हाउस में भी होते हैं। आपको यहाँ पे मिनिमम जो वेज है वो साढ़े सोलह डॉलर है, लेकिन आपको सतारह से ले अठारह बीस डॉलर आपको मिलती है। डिपेंड ऑन, ये भी प्रोविंस के ऊपर डिपेंड करता है। वहाँ पे सिक्योरिटी गार्ड की अगर कहीं पे ज़्यादा ज़रूरत होती है तो आपको ज़्यादा पे वहाँ पे मिलती है। अब नंबर सिक्स पे हम बात करते हैं, वो है डिलीवरी की जॉब। डिलीवरी की जॉब होती है जैसे अमेज़ोन की आप जॉब कर रहे हैं, अमेज़ोन आपको एक पैकेजेस देगा, वो आपने डिलीवर करने होते हैं लोगों के घर। वो आपको गाड़ी भी प्रोवाइड करते हैं, लेकिन उसके लिए भी आपके पास लाइसेंस होना बहुत ही ज़रूरी है। जब लाइसेंस होगा तो तब भी आप यहाँ पे गाड़ी चला सकते हैं। वो आपको पैकेजेस वगैरह देंगे, आपने वो लोगों के घर डिलीवर करने हैं। वो एक डिवाइस होती है, उस डिवाइस से वो आपको मैप पे बताता जाएगा कि ये घर यहाँ पे है, ये यहाँ पे है। और साथ साथ आप डीएचएल की अगर जॉब करना चाहें, वो भी डिलीवरीज की जॉब होती हैं, वो कोई आउट्स, वो भी पैकेजेस वगैरह आते हैं, वो भी आपने डिलीवर करने होते हैं। जैसे पाकिस्तान ने किसी ने कोई पार्सल भेजा है तो वो आपने देना है, किसी और कंट्री से उसने पार्सल भेजा है तो वो आप लोगों को डिलीवर करेंगे। फेडेक्स की भी जॉब है, वो भी ऐसी डिलीवरी की जॉब है, आपको वो गाड़ी देते हैं, पैकेजेस देते हैं, डिवाइस देते हैं, वो आपने डिलीवर करने होते हैं। वो आपको एक बताते हैं कि इतने पास, इतने आपके पास डिलीवरीज हैं, आइटम हैं, ये आपने डिलीवर करने हैं, चाहे आप तीन घंटे में करें, चार में करें, दस में करें, वो आपकी मर्ज़ी है। वो आपको उन्होंने पर आवर के हिसाब से भी पे होती है और वो आपको पर डे का भी वो बता देते हैं। नंबर फाइव पे कैशियर की जॉब आप वालमार्ट में भी कर सकते हैं, शॉपर ड्रग मार्ट में भी कर सकते हैं, कैनेडियन टायर में भी आप कर सकते हैं, नोफ्रिल में भी कर सकते हैं। बहुत सारे यहाँ पे सुपर स्टोर हैं, आप वहाँ पे कैशियर की जॉब कर सकते हैं। इसके लिए भी आपको कोई एक्सपीरियंस नहीं चाहिए होता है, बस ये हो कि आपको इंग्लिश इसके लिए थोड़ी बहुत आनी चाहिए, इतनी आनी चाहिए कि आप कस्टमर को समझा सकें और उसकी बात भी आप समझ सकें। तो इसको भी आपको अंडर ट्वेंटी डॉलर आपको पर आवर वेज मिलती रहती है। जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस बढ़ता जाएगा आपकी पे और ज़्यादा होती जाएगी। नंबर फोर पे हम बात करते हैं डॉग्स वॉकर की। आपने कुत्तों को बाहर लेके आना है और उनको बाहर वॉक करवानी है, उनको सैर सपाटा यहाँ पे करवाना है, उसकी up to twenty five dollar twenty seven dollar per hour आपको मिलती है। ताकि आप लोगों को पता है यहाँ पे ये डॉग्स अपने घरों में बहुत रखते हैं और जब ये जॉब्स पे जाते हैं तो पीछे ये लोगों को दे जाते हैं या किसी सेंटर में दे जाते हैं या इन्होंने जैसे कोई बंदा हायर किया होता है तो उनको ये पर आवर के हिसाब से देते रहते हैं। अगर आपका डायरेक्ट उनके साथ राब्ता होगा ओनर के साथ तो वो डायरेक्ट आपको देगा। अगर आप किसी कंपनी के थ्रू जाएंगे तो वो कंपनी आपको बताएगी कि आपने फ़िलाँ घर जाना है, फ़िलाँ जगह पे जाना है, तो इतने इतने टाइम के लिए आपने उसको डॉग को वॉक करवानी है, तो वो आपको भी पैसे उसके मिलते रहेंगे। रूम अटेंडेंट की जॉब, रूम अटेंडेंट की जॉब आपको रेस्टोरेंट में भी मिल सकती है, हॉस्पिटल में भी मिल सकती है, किसी के घर में आपने सफाई वगैरह करनी है वहाँ पे भी आपको मिल सकती है, एयरबीएनबी में भी मिल सकती है। रूम अटेंडेंट की जॉब बहुत सारे आपके पास ऑप्शन है, आप एवरीवेयर हर जगह पे आप रूम अटेंडेंट का काम कर सकते हैं। इसके लिए भी आपको कोई एक्सपीरियंस नहीं चाहिए होता है। इसकी आपको जो कम से कम मिलती है वो मिलती है ट्वेंटी सेवन से लेके थर्टी डॉलर पर आवर आपको इसकी वेज मिलती है। वो डिपेंड करता है कि अब आप किस कंपनी के साथ किस प्रोविंस में आप काम करते हैं। रूम अटेंडेंट की भी जॉब बहुत अच्छी होती है। आपको जैसा कि पता है अपने बेड के ऊपर बेडशीटें वहाँ पे सही करनी होती हैं, उनकी सेटिंग वगैरह करनी होती है, पिलो की सेटिंग वगैरह करनी है, आपने रूम को साफ वगैरह करना होता है। तो ये रूम अटेंडेंट का काम होता है। इसके लिए भी आपको कोई एक्सपीरियंस नहीं चाहिए होता है। अब आ जाती है जी जनरल लेबर की जॉब। जनरल लेबर की जॉब में बहुत सारी कैटेगरी हैं। अब वेयर हाउस में आपको उसकी जॉब मिल जाती है। अब जैसे यू लाइन हो गया, अमेज़न हो गया, एडिडास हो गई, नाइकी हो गई, इनमें आपको जॉब मिल जाती है। कोई आपको इसका एक्सपीरियंस नहीं चाहिए होता है। पच्चीस डॉलर से लेके थर्टी डॉलर तक, ट्वेंटी डॉलर, ट्वेंटी थ्री डॉलर आपको पर आवर इसकी मिलती है। और इसके बोनस भी होते हैं, वेकेशन पे भी आपको मिलती है, और भी इसके काफ़ी बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं। वो डिपेंड करते हैं, अगर आपकी जॉब परमानेंट होगी तो आपको बहुत सारे बेनिफिट साथ मिलेंगे, जैसे डेंटल का हो गया, हेल्थ केयर का हो गया। वैसे तो हेल्थ केयर यहाँ पे फ्री है, लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जो मेडिसिन आपकी होती हैं आपको बाय करनी पड़ती हैं। आप अगर किसी कंपनी के साथ आपकी परमानेंट जॉब होती है तो वो कंपनी आपके seventy, eighty percent, ninety percent वो आपके पे करती है। तो ये परमानेंट जॉब के यहाँ पे बेनिफिट बहुत ज़्यादा होते हैं। अब जी आपके साथ मैं बात करता हूँ ट्रक ड्राइवर की जॉब। ट्रक ड्राइवर की जॉब बहुत ही अच्छी है। उसके लिए भी आपको लाइसेंस चाहिए होता है। लाइसेंस की भी यहाँ पे स्टेप होते हैं। पहले आपने जी वन लेना है, फिर जी टू लेना है, फिर जी लेना है।
फिर सी जेड आपने ए जेड लाइसेंस आपने लेना है तो तब आप यहाँ पे ट्रक वगैरह चला सकते हैं। अब जो ट्रक चलाते हैं इनसाइड canada में चलाते हैं, वो रात को अपने घर वापस आ जाते हैं तो वो छः से आठ हज़ार डॉलर उनकी पर मंथ उनको मिलता है। छः से आठ हज़ार डॉलर वो महीने का बआसानी से बना लेते हैं। अब जो canada से यूएस जाते हैं वो पंद्रह पंद्रह दिन, दस दस दिन वो घर नहीं आते हैं। जब वापस आते हैं तो फिर उनको तीन चार पाँच दिन का रेस्ट मिल जाता है। वो दस हज़ार डॉलर से लेके पंद्रह हज़ार डॉलर तक वो अर्न अपना कर लेते हैं पर मंथ में। अब दस से पंद्रह हज़ार डॉलर को आप पाकिस्तान से कैलकुलेट करें या इंडिया से करें तो आपको पता चल जाएगा कि कितने लाख, पच्चीस से तीस लाख वो पर मंथ अर्निंग करते हैं। लेकिन ये भी देखें कि वो अपने घर नहीं होते हैं, फैमिली से भी दूर होते हैं। अगर पाकिस्तान से आए हुए हैं canada या इंडिया से canada आए हुए हैं तो यहाँ से भी वो अपनी फैमिली के साथ नहीं रह पा रहे हैं और उनके लिए स्ट्रगल कर रहे हैं, अर्निंग वगैरह कर रहे हैं कि ताकि वो अपने बच्चों के लिए, अपनी फैमिली के लिए वो कुछ कर सकें। तो ये ट्रक ड्राइवर की जॉब होती है, आपको बस घर से दूर रहना पड़ता है। अगर आप कुछ टाइम इसमें लगा देते हैं ट्रक ड्राइवर में, पाँच साल दस साल लगा देते हैं तो आपके पास एक्सपीरियंस भी आ जाता है। फिर आप canada में भी इसका ड्राइव कर सकते हैं, तब भी आपको पे ज़्यादा मिलेगी। बस आपकी हिस्ट्री क्लीन होनी चाहिए, कोई एक्सीडेंट नहीं होना चाहिए, इतनी ज़्यादा आपकी छुट्टियां वगैरह नहीं होनी चाहिए। इसके भी बेनिफिट बहुत अच्छे होते हैं, इसकी आप अपनी कंपनी वगैरह भी साथ बना सकते हैं। वैसे तो और भी बहुत सारी जॉब हैं जो without skill हैं, लेकिन ये हाई डिमांड जॉब है, इनकी पे भी बहुत ज़्यादा आपको यहाँ पे मिलती है। बाकी भी जॉब मैं आपके साथ शेयर करूँगा, बस आपने ये मेक श्योर करना है जब भी आपने इन जॉब के ऊपर अप्लाई करना है तो कनेडियन बेस की आपने रेज्यूमी बना के तब भी आपने अप्लाई करना है। आपकी सीवी जब बनी होगी तो तब भी आपको ये जॉब मिलने के ज़्यादा चांस होंगे। तो कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप मुझसे इंस्टाग्राम के ऊपर राब्ता कर सकते हैं, मैं आपको एज सून एज पॉसिबल वहाँ पे रिप्लाई कर दूंगा। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल भी होगी। मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।